आए एक अगला बड़ा सुन्दर सामाजिक चेतना का गीत यादव समाज में बड़े महान पुरूस करम बीर पेरियार ललाई सिंग यादव पैदा हुई जिनोंने बुद्ध के समानतावादी दर्सन को अपने जीवन में सुईकार किया आए आए आज यादव समाज के लोगों के लिए चार लाईने समर्पित कर रहा है आप लोग सुने और अमल करें अरे उठो लाल ललाई के जागो और मिलकर कदम बढ़ाना है लेके प्रेरणा बाबा सहब उसे जाती भेदो मिटाना है लेके प्रेरणा बाबा सहब उसे जाती भेदो मिटाना है उठो लाल ललाई के जागो उठो लाल ललाई के जागो मिलकर कदम बढ़ाना है लेके प्रेरणा बाबा सहब उसे जीवन सफल बनाना है बेटा मनोज आज कहना चाहता हूं कि समाज में आज भी जाती की बेवस्ता बड़ी यकिल है रभिदास जैसे संतों ने जाती बेवस्ता का बिरोद किया ये जाती क्या है लेकिन कहना चाहता हूं आज पुरानी मानसिक्ता को त्याक करके बेग्यानिक गुग में एक नए समाज का सभी लोग मिलकर निर्मार करें जाती बेवस्ता को हतम करें सांजहा सुख दुख सोसल सांजहा फिर क्यों खड़ी दीवार है पहुजन भिन्न समहूं में है संग चलने की दरकार है आज से ढ़ाएं जार साल पहले महामानों बुद्ध ने पूरे समाज को सब्द दिया था बहुजन हिताय बहुजन सुखाय लोका नुकमपाय मनुष्टा नाव बहुजन भिन्न समूहों में संग चलने की दर्तार है परिवर्तन के लिए सभी को मिलकर हाथो बढ़ाना है लेके प्रेरण बाबा सहब से आगे कदम बढ़ाना है अपना इतिहास समय कौन थे ललाई शिंग यादव आज वो पुर्खा जिसने अपने हिस्से की जमीन को इस समाज को जगाने के लिए आज उस पुर्खे को उस समाज के लोग यादव समाज के लोग नहीं यानते कानपूर में जीनज किश्टेशन के पास कठारा गाउं में पैदा हुए ललाई शिंग यादव और अपने समाज को एक नया आयाम दे करके चले गए धन्ये से महापुरुस को सत-सत बंदन सत-सत नमन करता हूँ उथो लाल ललाई के जागो मिलकर कदम बढ़ाना है लेके प्रेरणा बाबा सहब से जाती में दुम्टाना है खुद से पूँछो कौन हूँ मैं क्या मेरी पहचान है किसी चेतना की उर्जा से लाना नया या भियान है मूल निवासी मिसन को हमको घर घर तक पहुँचाना है लेके प्रेरणा गवतम बूथ से जाती में दुम्टाना है यादव समाज में पैड़ा हुए ललाई शिंग यादव बड़ा अप्सोस बड़ा कष्ट का विशे उनका लोग निविहास उनके बारे में नाम तक नहीं जानते उनके गुरू समाद बन गए पाल समाज में पैड़ा हुए पेरियार रामाश्वामी नायकर धन्य जिनोंने दर्शन दे दिया उठो लाल ललाई के क्या दो मिलकर कदम बढ़ाना है लेके प्रेरणा बाबा सहब से आये हमको जाना है कब तक ये आपस में भारत देश में छूआ छूद फैनी रहेगी कब तक हम आपस में कब तक भोजन बैट कर नहीं खाएंगे कईशे देश भारत एक राश्ट बनेगा कहना है सम्मिधान में सब कुछ लिखा हुआ है पढ़ने की जरूरत है क्या लिखा है समता सत्ता न्याय बंधुता पकता अडिग इरादा है समता सत्ता न्याय बंधुता पकता अडिग इरादा है हर कीमत पर हांसिल करना यही आप उसे वादा है हमें पेर यार के सपनों का फिर से देश सजाना है लेके प्रेरना बाबा सहब से आजे हमको जाना है उठो लाल ललाई के जागों मिलकर कदम बढ़ाना है लेके प्रेरना दो तम बूठ से आजे हमको जाना है आजे तुमको जाना है आजे सबको जाना है